नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं जन्म कुंडली के बारहों भाव में बुध के प्रभाव को लेकर। प्रिय दर्शकों, बीते दिनों हमने सूर्य, चंद्रमा और मंगल के प्रभाव को जन्म कुंडली के बारहों भाव में जान लिया है। यदि अभी तक आपने उस कार्यक्रम को नहीं देखा है तो ओनली एस्ट्रोलॉजी नाम का एक प्लेलिस्ट है मेरे चैनल पर, उसमें जाकर के आप इस कार्यक्रम को देख सकते हैं। प्रिय दर्शकों, प्रारंभ में ही बता दूं, यदि आप मेरे नए दर्शक हैं, मैं जन्म कुंडली के बारहों भाव में बुध के प्रभाव को बताऊंगा, लेकिन ये जान लीजिए कि वो प्रभाव अच्छा वाला नहीं, बुरा वाला है। जन्म कुंडली में कोई ग्रह कारक हो अथवा मारक, कारक होकर के भी उस भाव में ग्रह कोई ना कोई बुराई उत्पन्न करता है। प्रिय दर्शकों, एक सिद्धांत देवगुरु बृहस्पति के लिए कहा जाता है, यह शनि की राशि में विशेष रूप से ऐसा देखने को आता है कि देवगुरु बृहस्पति जहां बैठते हैं उस भाव की हानि करते हैं। परंतु ये बात गुरु से अलग अगर हम करके देखें, अपने ऊपर लागू करके देखें, तो हम जहां रहते हैं क्या वहां केवल और केवल अच्छाई उत्पन्न करते हैं? जरूरी नहीं है कि जानबूझ करके, पर न चाहते हुए भी हम जहां रहते हैं वहां हमसे कुछ न कुछ गंदगी, बुराई होती ही है। सो यत् पिंडे तत् ब्रह्मांडे। चलिए एक एक करके जन्म कुंडली के बारहों भाव में हम बुध के प्रभाव को जान लेते हैं। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली के लग्न में बुध हो, एक और बात आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप इस कार्यक्रम को देखने वाले ऐसे दर्शक हैं जो आज पहली बार इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, तो मैं बताना चाहता हूं, हो सकता है लग्नगत या जन्म कुंडली के बारहों भाव में किसी भी भाव में बुध के कुछ ऐसे प्रभाव मैंने आपको आपको बताए जो आपको चुभे, जो आपको अच्छा न लगे। हो सकता है आप ये कहें कि नहीं, मेरी कुंडली में तो ऐसा है पर मैं ऐसा नहीं हूं।
मैं दो बातें आपसे कहना चाहता हूं प्रारंभ में। अगर आप ये कह रहे हैं कि मैं ऐसा नहीं हूं तो ये बहुत अच्छी बात है। हां, मैं ये जानता हूं कि आप जो कह रहे हैं वो सही नहीं है, पर फिर भी मैं ये मानता हूं कि अगर आपको इसमें संतुष्टि है कि आप ये कह रहे हैं कि ऐसा मेरे साथ नहीं है, तो मैं बहुत संतुष्ट हूं, क्योंकि आप किसी बुराई के बारे में कह रहे हैं कि ये मेरे अंदर नहीं है। प्रिय दर्शकों, संभव है कि देश, काल, परिस्थिति और जन्म कुंडली में बाकी की ग्रह स्थितियों के कारण संभवतः आपके व्यक्तित्व में बहुत हद तक परिवर्तन हो गया हो, लेकिन इसके बावजूद मैं फिर दोहराना चाहता हूं, ग्रह कारक हो अथवा अकारक, इस तरह की कमियां वो उत्पन्न करता ही है। अब जरा गौर करिए, प्रथम भाव, जन्म कुंडली के प्रथम भाव एक उदाहरण से समझाना चाहता हूं। बुध को अत्यंत श्रेष्ठ माना गया है, बहुत ही बढ़िया, क्योंकि बुध कौन है? तो बुध को विष्णु की संज्ञा दी गई है, यज्ञ की संज्ञा दी गई है। और लग्न में बुध का होना, ज्योतिष शास्त्र कहता है कि ऐसा जातक पूर्वजन्म में वणिक प्रवृत्ति का था, लेकिन वेद को, धर्म को जानने वाला, धर्म के पथ पर चलने वाला था। आप समझ रहे हैं, ये केवल अच्छा ही, लेकिन जरा सुनिए, लग्नगत यदि बुध हैं तो वो कारक हो अथवा अकारक, ये लक्षण देखने में अवश्य आएगा कि ऐसा जातक स्वार्थी, चंचल, व्यंग और सामने वाले का उपहास करने वाला, उपहास के साथ साथ कुटिल प्रवृत्ति का भी होगा। आप हो सकता है एक बार में कह दें ना, ऐसा नहीं है, वो इसलिए आप कहेंगे क्योंकि आप ज्योतिष को नहीं जानते। प्रिय दर्शकों, बुध कुमार ग्रह है, बालक ग्रह है। ये मैंने जितने भी लक्षण बताए हैं, ज्यादातर लक्षण बच्चों में प्रायः देखने को मिलते हैं। किसी का उपहास उड़ाना, व्यंग करना, कुटिलता बच्चों में होती है, वो एक सामान्य स्वाभाविक प्रक्रिया है बच्चों की, तो वो आपके व्यक्तित्व में अवश्य होगा। ये बुरा मानने वाली कोई बात नहीं। अब ये जाहिर सी बात है, ये बुराइयां हैं तो इसी बुध के चलते आपके अंदर बहुत सारी अच्छाइयां भी होंगी। जन्म कुंडली के दूसरे भाव में यदि बुध हो तो ऐसे जातक के जीवन काल में एक बुरी आदत उसके अंदर होती है कि वो किसी की भी कमी और किसी भी मामले में कमी निकालने में माहिर होते हैं, और तो और पीठ पीछे वो किसी को नहीं छोड़ते, सबका मजाक उड़ा डालते हैं। एक और बात है जिसे आप समझना आपको चाहिए कि हो सकता है कार्यक्रम के अंत में अगर आप ये कह देते हैं, आप स्वीकार कर लेते हैं कि हाँ जी मेरे अंदर ये कमी तो है, अब इसे मैं ठीक कैसे करूं। प्रिय दर्शकों, वैसे तो मैं ऐसी कोई कमी बता ही नहीं रहा हूं जिसे ठीक करने के लिए आपको कुछ करना है, बस इन कमियों को स्वयं से दूर कर लीजिए, यही ठीक करना है। जन्म कुंडली के तीसरे भाव में बुध हो तो ऐसा जातक साहसी होगा, परंतु एक बड़ी समस्या है। जरा सोच के देखिए कि ऐसा जातक किसी का नुकसान कर दे, भयंकरतम नुकसान, पर फिर भी अगर आप इसके चेहरे को देखें, इसके स्वभाव, इसके विचारधारा को देखें तो इसको ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। आपने बच्चों को देखा है, उद्ध-, उद्यमी या उद्दंड बच्चों को, जो किसी का कोई सामान तोड़ दे और उसको वो किस नजरिए से देखेंगे, खेल के दृष्टिकोण से। अरे चलो, जरूरी नहीं है कि बड़ों का, वो बच्चों का भी अहित, अपने साथी मित्रों का भी अहित करके कई बार उनको फर्क नहीं पड़ता। जन्म कुंडली के तीसरे भाव में बुध हो तो जातक ऐसा ही होगा, मनमानी करने वाला। और साथ ही साथ ऐसे जातकों को पिता की ओर से विशेष धन की प्राप्ति नहीं हो पाती। हालाँकि ऐसा जातक भुजबल से धन अर्जित करता है, पर पिता से धन उसको कम मिल पाता है। चतुर्थ भाव में बुध हो तो ऐसा जातक बाल्यकाल में रोगी पाया जाता है, आलसी होता है और सबसे बड़ी कमी उसके अंदर होती है कि अपनी बातें वो जो कहता है, जो वचन देता है, जो कहता है कि मैं कर दूँगा और फिर भूल जाता है। ये उसके स्वभाव में होगा, आजमा लीजिए। पंचम में बुध हो तो ऐसे जातक के संतान सुख में बाधा आएगी, क्योंकि बुध नपुंसक ग्रह है। और तो और जुआ सट्टा की लत जो है उसके अंदर जन्मजात देखने को मिलेगी। आज के समय में शेयर मार्केट हो गया है, हर किसी के लिए आज के समय में हम जुआ सट्टा नहीं कहेंगे, आज के समय में वो शेयर मार्केट में तब्दील हो गया है कि अब उनकी दिलचस्पी शेयर मार्केट में, और जो लोग शेयर मार्केट इत्यादि इत्यादि जितना पढ़े नहीं हैं फिर वो आईपीएल में। खैर, तो अकुतर्क, कुतर्क करने की तो जैसे बुरी आदत होती है, हर मामले में हर बात में उनको कुतर्क करना है। जन्म कुंडली के षष्ठ भाव में यदि बुध हो तो ऐसा जातक छोटा हो या बड़ा, वो ये नहीं देखता कौन है, वो सबको ज्ञान देने की जो बुरी आदत होती है उससे ग्रसित होता है। वो ये तक नहीं देखता कि सामने वाला उसका गुरु हो सकता है, वो उसको भी ज्ञान देने लगेगा। और वायु रोग से ग्रसित, कलह प्रिय और आलसी भी होता है। सातवें में बुध हो तो ऐसा जातक अल्पवीर्य कहा गया है, स्त्री से तिरस्कृत। इस बात को मैं बहुत ज्यादा यहां विस्तृत नहीं करूँगा, आप समझते हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूं। अल्पवीर्य का मतलब और स्त्री से तिरस्कृत का अर्थ क्या है। हालाँकि शास्त्रज्ञ कहते हैं, शास्त्रकार कहते हैं कि ऐसे जातक की स्त्री बेहद खूबसूरत होती है, परंतु स्त्री से तिरस्कृत। खैर, अपने पार्टनर पर भी उसे बहुत भरोसा नहीं होता, शक करता है, परंतु उसको लोगों को चिढ़ाने में अति आनंद की अनुभूति होती है। अच्छा, एक कमाल का विषय है। हालाँकि ये बात मैं फिर से ऐसा नहीं कहना चाहता, क्योंकि कई बार सामने वाला जो कष्ट झेल रहा हो, कई बार इंसान जानता है कि क्या कमी है और क्या अच्छाई है और क्या बुराई है, और जब आप उसी तरह से, एक प्रेमचंद की वो लाइन है कि काने को काना कहने में जो उसको दुख महसूस होगा, क्या दो आँखों वाले को भी कहेंगे तो उसको वो दुख होगा। देखिए, यहाँ ये तर्क है कि जब आप भीतर से थोड़े कष्ट में होते हैं तो कई बार आपका जो स्वभाव होता है वो इन्हीं सब चीज़ों में आनंद ढूंढने लगता है कि कब किसकी बुराई हो रही है, कब किसका मैं कुछ मजाक उड़ा दूं, कब किसको परेशान कर दूं, वो इन्हीं चीज़ों में आनंद ढूंढता है। और जब आप खुश हों, संतुष्ट हों, प्रसन्न हों, तो दूसरों के दुख से आपको अरे यार क्यों बेवजह कर रहे हो ऐसा, क्या मिल जाएगा, ये आपका दिमाग कहता है। खैर, अष्टम भाव में बुध हो तो जातक परस्त्रीगामी, मानसिक रूप से दुखी, जुआ सट्टा इत्यादि की जन्मजात प्रवृत्ति से युक्त होता है। फिर वही बात दोहराना चाहूंगा कि आज के इस परिवेश में और भी बाकी चीजें हो चुकी हैं, उनमें वो लगेगा। जन्म कुंडली के नवम भाव में बुध के लिए तो कमी ढूंढना ही मुश्किल है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि यहां बैठे भी बुध एक कमी ला ही देते हैं, और वो कमी है ऐसा जातक दूसरों के को उपदेश देने में महारथी हो जाता है। अब जैसा देखिए, ऐसे जातकों की एक कमाल की कमी, कमी मैं आपको बताता हूं। वो किसी की प्रशंसा, वो चाहे कितना भी बुरा व्यक्ति हो, वो किसी की प्रशंसा कर रहा हो तो आप उसमें हाँ हाँ करते रहिए, लेकिन आप उसके सामने किसी की प्रशंसा कर दीजिए और फिर देखिए, फिर उसकी वो पचास कमी निकाल के आपको बताएगा। दसम भाव में बुध हो तो ऐसा जातक लोगों को आपस में लड़ाने में महारथी होते हैं। जो उनको चाहिए उसको हासिल करने के लिए वो ये न खेन प्रकारेण लग जाते हैं, धन अर्जित करना भी वो ऐसा ही चाहते हैं, ये न खेन प्रकारेण। और किसी भी काम पर वो बहुत लंबे समय तक टिकना नहीं चाहते, उनका मन बदलता रहता है। ग्यारहवें में बुध हो तो ऐसा जातक ऋणी होता है, कर्जदार, ऋण से ग्रसित, त्वचाजन्य रोग से ग्रसित, और दूसरों की कोई चीज उसको पसंद आ जाए तो कैसे उसको अपना बना ले, कैसे उसे हासिल कर ले, आकांक्षा, चाहत वो उसके मन में इतनी जागृत हो जाती है कि वो जब तक ले न ले उसको चैन नहीं मिलती। प्रिय दर्शकों, बुध के बारहवें के प्रभाव को भी बीच वाले दिनों में मैंने बताया था कि जन्म कुंडली के बारहवें में बुध हो तो ये सबसे बुरी स्थिति है, क्योंकि बुध वाणी के कारक हैं और व्यय भाव में चले जाएं तो ऐसा जातक अपनी वाणी का इस कदर इस्तेमाल करने लगता है कि फिर वो अधिक झूठ बोलने लगना, सामने वाले का अपमान करने लगना, और अपमान भी कैसा, बिना हिचकिचाए, मतलब सामने वाला कौन है क्या है इससे मतलब नहीं है, अपमान करेगा और बिना किसी हिचकिचाहट के अपमान करेगा। अगर बारहवें में है तो कहना ही नहीं, बारहवें के बारे में विस्तृत चर्चा मैंने 10 मिनट के वीडियो या 12 मिनट के वीडियो में बताया था आपको। जन्म कुंडली के बारहों भावों में मैंने बुध के प्रभाव को बताया। अब जैसा कि देखा जाए तो ऐसी कोई विशेष कमी नहीं मैंने बताई है जो बहुत चिंता की बात है। ये ग्रह से उत्पन्न होने वाले एक स्वाभाविक सी कमियां हैं जो आपके अंदर उत्पन्न होंगी।
पहले तो अगर आप ये मुझसे पूछते हैं कि कैसे मैं इसको दूर इसको दूर करूं, तो मेरी राय है कि आप इन कमियों से बचने का प्रयत्न करिए। फिर भी अगर आप ऐसी कोई कमी बता रहे हैं जो कि ठीक करने से ऐसे ठीक नहीं होगी, तो मैं आपको बता दूं कि गणेश जी की आराधना करना, गणेश जी के मंदिर में जाना, उनका दर्शन करना, गणेश जी की आराधना करने से बुध अच्छा प्रभाव देने लगते हैं। तो आप गणेश जी की आराधना करिए, ये आपके लिए लाभप्रद होगा और बुध से संबंधित जो भी दोष, दुष्प्रभाव आपके जीवन काल में उत्पन्न हो रहे हों वो दूर हो जाएंगे। तो प्रिय दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही। कल चर्चा देवगुरु बृहस्पति की कमियों की है। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।